ये देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और यूनिक हमने samosa बना के तैयार कर लिया है और इसे बनाने में हमें ज़्यादा समय भी नहीं लगा। और ये देखिए कितना क्रिस्पी और स्वादिष्ट बन के रेडी हुआ है। तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं आराधना मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके इस channel Aradhna food flavour में। हर दिन एक नई रेसिपी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो समोसे को लेकर के है, जिसे हम आज बनाने वाले हैं हलवाई स्टाइल, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से। और समोसे के साथ हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स आज मैंगो की चटनी। तो मैंगो का सीज़न है तो मैंगो की चटनी तो ज़रूर बनाना बनता है। तो आज हम बनाने वाले हैं मैंगो की चटनी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले maide ka do तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने ले लिया है Ek Cup maida और उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच Coloji हाथों पे इस तरह से क्रश करके। और इसी के साथ हम ले लेंगे एक चम्मच अजवाइन, इसे भी क्रश करके हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, क्रश करने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो हाथों से क्रश करके ज़रूर डालें इसे। और इसके बाद हम इसमें नमक स्वाद अनुसार मिला करके इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आज हम फ्रेंड्स बनाने वाले हैं Ek Cup maide से तीस से भी ज़्यादा समोसे, जो कि बहुत टेस्टी यूनिक बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमने इसमें डाल दिया था do Bade chammach ghi. घी की जगह पे फ्रेंड्स आप ऑयल भी ले सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल हो उसे आप डाल दें। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से इस तरह से मसल मसल के पहले इसका अच्छा सा डो तैयार करेंगे। तो ये देखिए बांधने पे जब इस तरह से बंध जाए, इसका मतलब कि आटा आपका परफेक्ट रेडी है। इसके बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके maide का एकदम अच्छा सा डो तैयार करेंगे। तो आप एक साथ पानी ना डालें, क्योंकि अगर आपको समोसे में क्रिस्पीनेस चाहिए तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही गूँथें। और यहाँ पे हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से इसे गूँथ लिया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे ढक करके छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। तो आप इसे गीले कपड़े से ढक दें या मेरी तरह जैसे मैंने बाउल में रख के प्लेट से ढक दिया, इस तरह से भी आप ढक सकते हैं। आपको जिस तरह से इजी लगे उस तरह से ढक लीजिए। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमने गैस ऑन करके चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे do Bade chammach सरसों का तेल और उसी के साथ इसमें हम डाल देंगे one pinch Hing, Aadha chammach जीरा। और इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा चटकने देंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। और इन सारी चीज़ों को हम चलाते हुए फ्राई करेंगे।
तो थोड़ी देर तक जब ये भून जाए तो इसी के साथ आप ऐड कर दें इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये हमने घर पे ही कूट के बनाया है, आप बाज़ार का भी ले सकते हैं, वरना अगर आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं, अच्छा रहता है। तो आप जैसे आपको इजी लगे उस तरह से आप अदरक लहसुन के पेस्ट को बना लें। और यहाँ पे फ्रेंड्स अदरक लहसुन डालना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर आता है। तो इन सारी चीज़ों को हमने चलाते हुए भून लिया है। अब इसी के साथ इसमें हम मसाले ऐड कर देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, जितना आप नमक कम ज़्यादा जैसे पसंद करते हैं उस हिसाब से आप इसमें नमक डाल दीजिए। थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें हल्दी। और हल्दी के बाद ये हमारा नॉर्मल मसाला है, तो आप कोई सा भी मसाला फ्लेवर के लिए हल्का सा डाल दें, ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ा सा डालना जिससे फ्लेवर आ जाए। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। और ये हमारा है चाट मसाला। तो चाट मसाला यहाँ पे ऑफिशनल है, सॉरी <laughs> चाट मसाला की जगह पे आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी ले सकते हैं, बट हो तो चाट मसाला ही डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर। तो ये हमने होममेड कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर लिया है। आप काश्मीरी लाल मिर्च जो आता है वो भी ले सकते हैं या फिर लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल हो आप उसे लेके डाल दें। और इन सारी चीज़ों को हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसालों में से खुशबू ना आने लगी। तो यहाँ पे मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। तो यहाँ पे हमने पांच आलूओं को उबाल करके मैश करके ले लिया है। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। और आलू और maide की क्वांटिटी को फ्रेंड्स आप अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं। आपके फैमिली में जितने लोग हों या फिर जितने लोग के लिए आपको समोसे बनाने हो उस हिसाब से आप maide को और आलू की क्वांटिटी को ले एडजस्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। और इन सारी चीज़ों को हम चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हमारा strofing जो है समोसे का रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको चलाते हुए गैस को ऑफ कर देंगे और उतार करके इसको ठंडा कर लेते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स हम बनाने वाले हैं चटनी, जो कि आज की रेसिपी को हमारे चांद चांद लगाने वाली है। तो हम बनाएंगे मैंगो की चटनी, जो कि हर किसी का अक्सर पसंदीदा होता है और मैंगो का सीजन है तो चटनी बनाना तो बनता ही है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है मैंगो, इसको हमने कट करके डाल दिया मिक्सर जार में। इसी के साथ हम डाल देंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और इसी के साथ हम डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसके साथ इसमें जाएगा हमारा हरा धनिया। हरा धनिया के बाद फ्रेंड्स हम इसमें ऐड कर देंगे एक टमाटर। तो इस चटनी में जितनी भी Samagri हम लगा रहे हैं इसकी भी क्वांटिटी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितना चटनी बनाना है उस हिसाब से आप Samagri को ले लें। और इसमें ऐड कर देंगे हम नमक स्वाद अनुसार और पानी। पानी को डाल करके हम इसको पीस लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी अमेजिंग मैंगो की चटनी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे हम कर लेते हैं एक बाउल में ट्रांसफ़र।
तो फ्रेंड्स, समोसे के साथ मैंगो की चटनी मिल जाए तो क्या बात है, स्वाद भूलता नहीं है, इतनी अच्छी तैयार होती है चटनी। तो यहाँ पे चटनी को हम रख देते हैं साइड में और maide के डो को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा maide का जो डो है अच्छे से सेट हो चुका है। हम ले लेंगे एक चकला और चकले पे फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, maide को लेकर के थोड़ा सा मसल लेंगे। तो आप इसे मसलते हुए अच्छे से रोल बना लें, क्योंकि हमें इसके पेड़े बनाने हैं। तो रोल बनाने के बाद हम इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे चार बराबर साइज में तोड़ लिया है और इसके बाद सारे को हम रख देंगे प्लेट में ढक, सॉरी बाउल में ढक करके, और एक हम इसमें से पेड़ ले लेंगे, जिसे हम पेड़ा बनाने के बाद इसकी strofing के लिए इसे हम बेलेंगे। तो पहले हम इसका अच्छा सा पेड़ा बना लेते हैं और इसके बाद हम थोड़ा सा इस पर सूखा मैदा अप्लाई करके हम इसको बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो samosa की रेसिपी है अक्सर सभी को पसंद आती है। samosa और गोलगप्पे ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिसे फ्रेंड्स कोई ना नहीं कहता, जब मिल जाए तभी इसे शुरू हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसे बनाइए। और इस तरह से हमने इसमें सूखा आटा थोड़ा सा डस्ट लगा लिया है। इसके बाद हम इसको इस तरह से बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही डिफरेंट तरह से samosa, जो कि न ज़्यादा आपको मेहनत लगने वाला है, न ही ज़्यादा कोई टेंशन है। क्योंकि जब हमने आप देखने देखा है कि जब samosa बनाते हैं तो घंटों तक बेलने की झंझट होती है। तो आज हम झंझट घंटों तक बेलने वाले नहीं रखने वाले हैं, क्योंकि आज हम झटपट से बनाने वाले हैं samosa. तो इस तरह से हम इसे बेल लेंगे और बेलने के बाद हम इसे काट लेंगे। तो इस तरह से हम एक बार में आठ समोसे बना के तैयार करने वाले हैं। तो इस तरह से आप इसकी कटिंग कर लीजिए। अब चाहें तो आप थोड़ा सा अगर बड़ा रखना चाहें तो एक साथ चार भी बना सकते हैं, बट हमने यहाँ पे एक साथ आठ बनाया है। तो ये भी ज़्यादा छोटे नहीं बनेंगे, बहुत अच्छे साइज़ के बनेंगे। तो इस तरह से हमने इसे काट लिया है। अब हम थोड़ा सा strofing को लेंगे और इस तरह से इसको गोल गोल करके इसको रख देंगे बीच में। तो आप इस तरह से सारे पे strofing को अप्लाई कर दीजिए, इसको शेप दे दे के। तो यहाँ पे हमने सारे पे रख लिया strofing को। अब हम क्या करेंगे, ले लेंगे पानी और सारे समोसे के साइड में हम थोड़ा थोड़ा पानी अप्लाई करेंगे, जिससे कि हमें इसे चिपकाने में आसानी हो। तो इस तरह से आप सारे पे पानी अप्लाई कर दें और इसके बाद हम इसे इस तरह से चिपका लेंगे। ये बहुत आसानी से चिपक जाता है और बहुत अच्छा इसका लुक आता है। तो इस तरह से आप इसे चिपका लीजिए।
और ये देखिए कितना परफेक्ट लुक वाला हमारा Mini samosa बन के तैयार हो चुका है। और इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका झटपट से samosa बन के रेडी हो जाएगा और कोई नहीं कहेगा कि आपने समोसे को इतनी आसानी से और इतनी जल्दी से बना के तैयार कर लिया है। तो ये हमारा पहला samosa बन के रेडी है। अब हम इसको रख देते हैं प्लेट में। और इसके बाद इस तरह से फ्रेंड्स हम सारे समोसे को बना लेंगे। तो यहाँ पे हम दूसरा भी बना के दिखाते हैं आपको। इसे फ्रेंड्स मोड़ना बहुत ही आसान होता है, झटपट से ये रेडी हो जाता है। तो इस तरह से आप इसे आसानी से मोड़ सकते हैं। ये देख लीजिए, वापस से मैं आपको दिखा रही हूँ जिससे आप भूलेंगे भी नहीं और आसानी से बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा दूसरा samosa भी रेडी हो चुका है और ये आप देख सकते हैं कितना इसका अच्छा लुक आया हुआ है। तो इस तरह से आप बनाइए। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सारे समोसे को बना के तैयार कर लिया है। तो ये आप देख सकते हैं Ek Cup maide से हमने तीस से भी ज़्यादा समोसे को बना के रेडी कर लिया है और कितने अच्छे लुक में ये आ रहे हैं। तो इस तरह से अब इसे रख देते हैं साइड में और चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस ऑन करके हम चढ़ा देंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे रिफाइन ऑयल। रिफाइन ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हम समोसे को एक एक करके ट्रांसफ़र कर देंगे एक साथ, जितना हमारी कढ़ाई में आ जाए उतना। तो इस तरह से हमने समोसे को कढ़ाई में कर दिया है ट्रांसफ़र और ये थोड़ा सा जब सेक जाएगा तो इसे चलाते हुए हम अच्छे से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स जो हलवाई लोगों का samosa बनाने का राज होता है, बहुत ही सीक्रेट्स होता है, वो जल्दी किसी को बताते नहीं है, लेकिन मैंने पूछा, रिक्वेस्ट करने पे उन्होंने बता दिया। क्योंकि समय समोसे को आप देखते हैं कि हलवाई वाले अंकल लोग जितने होते हैं वो रखते हैं और ज़्यादा देर तक उनके समोसे जो है क्रिस्पी बने रहते हैं। तो उसको क्रिस्पी रखने का यही राज है फ्रेंड्स कि कढ़ाई में डालने के बाद जब वो सेकते हैं ना तो इसको बार बार चला चला के चला चला के सेकते हैं, जिससे कि samosa सारे साइड से अच्छे से सिक जाता है और वो काफ़ी समय तक क्रिस्पी बना रहता है। तो इस तरह से हमने सारे समोसे को बना लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे प्लेट में। और फ्रेंड्स ये देखिए कितना अमेजिंग लुक वाला सुपर टेस्टी परफेक्ट हमारा samosa बन के रेडी हो चुका है। और इसे हमने कितने झटपट से बना के तैयार कर लिया ये तो आप देख ही सकते हैं। तो इस तरह से आप भी बनाइए, बिना मेहनत बिना झंझट झटपट से सारे समोसे बन के रेडी हो जाएंगे। और फ्रेंड्स ये देखने में जितना सुंदर है, खाने में ये कहीं उससे ज़्यादा बहुत खूब सुंदर है और स्वादिष्ट भी है। और इसे आप चाहें तो एक से दो दिन तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रख भी सकते हैं। जब मन करे बस निकालें और चटनी के साथ शुरू हो जाएं।
तो दोस्तों, samosa किसका फेवरेट नहीं होता? समोसे सभी पसंद करते हैं, बस थोड़ा इसे बनाने से झिझकते हैं क्योंकि सभी लोग का यही टेंशन रहता है कि इसे बनाने के लिए ज़्यादा समय कौन व्यतीत करेगा, इतनी झंझट कौन पालने जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल से फ्रेंड्स, जब आप इसे एक बार बना के घर पे खाएंगे ना तो आप बाज़ार का लाना भूल जाएंगे और बाज़ार से ज़्यादा टेस्टी ये बन के तैयार होते हैं अगर आप इसे घर पे बना के ट्राई करें तो। तो इस तरह से आप इसे बनाइए, खाइए, सभी को खिलाइए। और एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमें कि घर के समोसे आपको ज़्यादा अच्छे लगे या फिर बाज़ार के। तो फ्रेंड्स, आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। Bye bye.